इस्टुदेंट्स आज मैं आपको दे जज्जमेंट सीट आफ विक्रमादित का सेकेंड पार्ट एक्स्प्लेंड करूंगा जो क्लाश 10 यूपी बोर्ड की सप्लिमेंटरी रीडर का है ग्रेजुली दिसन्यूज इस्प्रेट थ्रू द कंट्रिसाइड ग्रेजुली कार्थ है धीरे-धीरे धीरे यह समाचार यह बाद यह घटना पूरे देश में फैल गए इस्प्रेट कार्थ है फैलना Grown-up men and women from all the villages would bring their dispute in the court of cowherd boy सभी परिपक्व आदमी और औरतें Grown-up कार्थ है परिपक्वर सभी परिपक्व आदमी और औरतें पूरे गाओं से अपने बिवादों को लेकर इन चरवाहे लड़कों के समूह में या चरवाहे लड़कों के समूह के कोट में या न्यायाले में आते थे पूरे गाउं से and always they received a judgment that both sides understood and so went away satisfied और हमेशा ही वे लोग ऐसा न्याय प्राप्त करते थे कि दोनों ही पक्च न्याय को समझ पाता था और उससे संतुष्ट होकर वापस जाता था अब जो राजा था जो उजयन से काफी दूर रहता था उसने इस पूरी कहानी को सुना वेल उसने का अच्छा युशने का अच्छा तब बॉय मुष्ट हैव डिफनेटली सेट अन जजमेंट सीट अब विक्रमादित उसने का अच्छा वह जो लड़का है निश्चित रूप से विक्रमादित की नियाएवाली कुर्सी पर या नियाएवाली सिंहासन पर बैठता होगा नियाएवाली नियाएफा बैठक vari नियाएवाल अच्छा नियाएवाली नियाएफा खंडहर जो चारगाह के रूप में था वह कभी विक्रमादित्य का महल हुआ करता था It just sitting on the mound brings wisdom and justice to the shepherd boy It just sitting on the mound बस उससे टीले पे बैठना ही उस लड़के के अंदर उस चरवाय है लड़के के अंदर गुद्धिमानी और नयाय ला दिता था He thought उसने सोचा Let us dig deep and find the judgment, see उसने सोचा कि गहराई तक खुदाई की जाए और उससे नयाय की कुर्सी को नयाय की सिंगासन को प्रात किया जाए I too shall sit on it and hear all the cases मैं भी उस पर बैठूंगा और सभी वाद को सभी मुकदमे को सुनूंगा Then the spirit of Vikrimadity will listen upon me as well and I shall always be a just king और तब Vikrimadity की आत्मा मेरे अंदर उतर आएगी और मैं हमेशा ही नयाय राजा की तर नयाय राजा मनूंगा So with spade and shovels the greasy knoll where wise plate was overturned और फिर फावड़े और कुदाल से इस पेट कार थे फावड़ा और सोवेल्स कार थे कुदाल The boy who had been self-made judge was sorrowful लड़का जो swing ही जाय धिस बन गया था वो काफी दुखी था He felt that something very dear to him was being taken away उसे महसूस हो रहा था कि उसका कुछ खास है जो उससे दूर ले जाया जा रहा है जो उसे चीना जा रहा है At last the levers came on some things अंत में मजदूर किसी चीज तक पहुचे खुदते हुए They uncovered it and found a slab of black marble उन लोगों ने उसको uncovered किया उसके आवरण को हटाया और पाया की एक पटिया है काले रंग की संगमंगमर की बनी हुई संगमंगमर की काले रंग की पटिया उन लोगों ने पाया slab का अर्थ है पटिया और marble का अर्थ है संगमंगमर supported on the hands and wings of 25 stone angels इस पटिया को 25 देवदूतों ने अपने पंखों और हाथों पर उठा रखा था surely it was the judgment seat of विक्रमादित्य निश्चित रूप से यह जो seat था यह जो कुर्सी थी विक्रमादित्य की न्यायवाली कुर्सी थी या न्यायवाला justice बहुत ही हरसुलास के साथ इसे सहर लाया गया और न्याय के हाल में या न्याय के कमरे में इसको रखा गया the king ordered his people to observe three days prayer fasting and announced that on the fourth day he would ascend on the throne publicly राजा ने अपने लोगों को आदिश दिया कि तीन दिन तक फुकुवास के साथ प्रार्थना करे और घोश्रा किया कि चोथे दिन वह जनता के सामने इस कुर्सी पर या इस सिंगासर पर बिराजमान होगा एसेंड कार्थ है यहाँ पर बिराजमान होने से fasting कार्थ है खुवास prayer कार्थ है प्रार्थना at last the great morning came and crowds assembled to see the king take his seat और अंत में वह महान सुबह भी आई भीड एकत्रित हो गई या देखने के लिए की राजा seat पर या सिंगासर पर बैठने वाला है राजा को सिंगासर पर बैठते हुए देखने के लिए भीड जमा होगी walking through the long hall उस बड़े से hall से गुजरते हुए उस बड़े से कमरे से गुजरते हुए come the judges and priests of the kingdom उस बड़े से hall से गुजरते हुए नियाधीस और पुजारी जो उस राज के थे आए followed by the king वे लोग राजा के पीछे पीछे आये then as they reached the seat of judgment और जब वे सभी उस ने आये के सिंगासन के पास पहुचे they parted into two रोज वे सभी दो पंक्तियों में बढ़ गे the king walked up in the middle राजा बीच में आगे बढ़ा bored his head in reverence and went straight to marble slab सम्मान के साथ उसने अपने सिर को जुकाया और सीधा ही उस संगमंगमर के पटिया की तरफ गया when the king was about to seat on throne जब राजा उस सिंगासन पर बैठने ही वाला था one of the angel began to speak उन में से एक देवदूद बोलना सुरू कर दिया stop it said उसने का रुप जाओ do you think that you are worthy to seat on the judgment seat of विक्रमादित क्या तुम सोचते हो क्या तुम समझते हो कि तुम विक्रमादित के सिंगासन पर बैठने के काबिल हो have you never desired to rule over kingdoms that were not your own क्या तुमने कभी उन राजियों पर सासन करने की इच्छा की है जो तुम्हारा नहीं है for a while the king could not think of an answer कुछ देर के लिए तो राजा जवाब नहीं सोच सका जवाब ही नहीं सुझा राजा को he knew his life was unjust वो जानता था कि उसका जो जीवन है नया युप्त नहीं है after a long silence काफी लंबे समय के चुप्पी के बाद he spoke उसने बोला no he said I am not worthy उसने कहा नहीं मैं योग्य या काबिल नहीं हूं go then and fast and pray for three days said the angel उस देवदूत ने कहा तो फिर जाओ तीन दिन तक उपवास करो और प्राथना करो so that you may purify yourself और इस तरह से तुम अपने आप को सुद्ध करोगे and be worthy to sit on the throne और इस सिंगासन पर बैठने के काबिल बन जाओगे with these words it spread its wings and flew away इन सब्दों के साथ या इन बातों को कहने के साथ साथ ही वो अपने पंखों को फैलाया और उड़ गया the king prepared himself with prayer and with fasting to come again राजा ने अपने आपको तयार किया प्राथना करते हुए और उप्वास करते हुए फिर से आने के लिए and sit on the judgment seat of Vikramadit और Vikramadit के सिंगासन पर बैठने के लिए but this time again the same thing happened पर इस बार भी वही चीज दुबारा घडित हुई another stone angel asked him दूसरी पत्थर के देवतूत ने उससे पूछा if he had never desired to possess the riches of others यदि उसने कभी दूसरों के धन को पाने की इच्छा न की हो लोभ न किया हो तो ही बैठो the king admitted that he had done so and therefore he was not worthy to sit on the judgment seat राजा ने स्विकार किया कि उसने ऐसा किया है दूसरों के संपत्ति लेने की लालसा रखी है और इस कारण से हुआ इस नियाएक के सिंगहासन पर बैठने के काबिल नहीं है in this way whenever the king tried to occupy throne और इस तरह से राजा ने उस सिंगहासन पे काबिज होने का प्रयास किया आकुपाई का रथ होता है कब्जा करना he was questioned by an angel and he had to withdraw उसने जब जब भी प्रयास किया तो किसी देवदूत ने उससे पस्न पूछा और उससे नकार दिया गया this went on till only one angel was left supporting the marble slab यह तब तक चलता रहा जब तक उस संगमंगमर की पटिया को केवल एक देवदूत ने समहल रखा था the king went near the throne with great confidence राजा उस सिंगहासन के पास काफी आत्मिस्वास के साथ गया for he felt sure of being allowed to take his place that day और उसका जो आत्मिस्वास था इस बात के लिए था कि उसे महसूस हो रहा था कि अब तो उसे आज के दिन इस सिंगहासन पर बढ़ने की अनुमती मिल याएगी but as he came near the seat the last angel spoke लेकिन जैसे ही वह सिंगहासन के करीब आया तो अंतिम दिवदूत ने बोला are you then perfect pure in heart? oh king, काहे राजन क्या तुम हिर्दे से दिल से सुद्ध हो? is your heart as pure as that of little child? क्या तुम्हारा हिर्दे इतना साफ है जितना की एक छोटे बच्चे का होता है? if so, you are indeed worthy to sit on his seat और अगर ऐसा है तो तुम वास्तों में इस सिंगहासन पर बैठने के काबिल हो? no, said the king very slowly, राजा ने बहुत ही धीदे से कार नहीं no, I am not worthy, मैं काबिल नहीं हूँ and as these words the angel flew up into the sky और इन ही सब्दों के साथ वा देवदूत आसमान में उड़ गया bearing the slab upon the hands अपने हाथों पर उस पटिया को लिये हुए इन सब्दों के साथ ही देवदूत उस पटिया को अपने हाथ पे लिये ही उड़ गया this was how the judgment seat of Vikrimadit disappeared from the earth forever और इस तरह से Vikrimadit के नियाय का सिंगहासन धर्ती से सदा सदा के लिए गायव हो गया तो स्टूडेंट्स अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ इसको सेर कीजिए ताकि वे भी इस स्टोरी को जान सकें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें